I present the budget for the year 2022-23 जसे बजपन में मम्मी चपल मारती थी और फिर हमारे बजट को लेकर जो थोड़ी बहुत भी उत्सुकता होती है वो भी मर जाती है लेकिन कोई बात नहीं आज हम आपको आसान भाशा में सब कुछ बताएंगे तो बने रहिए वीडियो के अधितक हमारे साथ चलिए शुरू करते हैं वैसे दोस्तों क्या आपको पता है कि भारत सरकार का पहला बजट पाकिस्तान के ब्रधान मंतरी लियाकत अली ने पेश किया था अब सोचने वाली बात ये है कि जब देश का बजट वित्मंतरी पेश करता है तो फिर भारत सरकार का पहला बजट पाकिस्तान के ब्रधानमंत्री ने क्यों पेश किया आपकी एक क्रियोसिटी भी मिटेगी लेकिन उससे पहले ये समझते हैं कि आखिर ये बजट क्या वाला है और इसे बजट नाम कहां से मिला असल में बजट शब्द के मूल में है फ्रांस का एक शब्द बुगेट और बुगेट का मतलब होता है एक छोटा चमरे का बैग बटवा ये थैली और कई बार इसके अंदर के सामान के लिए भी बुगेट शब्द का इस्तमाल किया जाता है अतीत में कहा जाता था कि बृतेन के चांसलर अफ दी एक्षेक वार यानी वित मंतरी ने अपना बजट खोला बतलब उन्होंने अपना बैग खोला जिसमें से वित्य योजनाव से संबंदित दस्तावेज निकाले धीरे धीरे बजट को वित्य योजनाव के दस्तावेज के संदर्भ में ही प्रियोग में लाया जाने लगा और उसमें से खोलना या निकलना छूटता गया भारत की बात करें तो हमारे समविधान में बजट शब्द का उलेख नहीं मिलता समविधान के आर्टिकल 112 में इसके बज़ाए एनुवल फाइनेंशिल स्टेटमेंट यानि वार्षिक वित्य विवरन शब्द का इस्तिमाल हुआ है दरसल जिसे लोकसभा चुनावों को हम आम भाशा में आम चुनाव कह देते हैं वैसे ही देश के बज़ट को हम आम बज़ट कह देते हैं लेकिन ये जरूर है कि बज़ट शब्द के साथ अपचारिक अनपचारिक वाली रेखा पूरी तरह मिठ चुकी है हलाकि 2022 में बज़ट शब्द से डू अवे करते हुए निर्मला सीतारमन ने इसे देश का बहिखाता कहा था साथ ही उन्होंने इसे किसी बुगेट यानी बैग में नहीं रखा था बलकि इसे लाल रंग केक कपड़े में डूरी से बांदा था लेकिन अगर आपको लगता है कि ये पहली बार था जब बज़ट से जुड़ी कोई परंपरा तोड़ी गई थी तो आपको भारतिय बज़ट के पूरे इतिहास को ज़रूर जाना चाहिए जिसमें नई परंपराएं जोड़ने और पुरानी परंपराओं को तोड़ने और कई बार दोबारा से इंटेडियूस करने की लंबी परंपरा रही है साल था ठारा सो साथ धिर शुरूरतिक रांतिय और विद्रो को दमन करते हुए इस्ट इंडिया कंपनी की हालत पतली हो चली थी ऐसे में जरूरत थी खर्च और आमदनी का हिसाब किताब रहने की ऐसे में स्कॉटिश एकॉनमिस्ट और पॉलिटीशियन जीम्स विल्सन इस काम के लिए सबसे मुफीद अंग्रेज माने गए बजट के लावा टेक्स को लेकर कानून बनाने और भारत में कागस की मुद्रा की शुरुआत करवाने के लिए उन्हें 1869 में कुईन विक्टोरिया ने भारत भेज दिया इससे पहले टोपी बनाने और बेचने से अपने करियर के शुरुआत करने वाले जीम्स धीरे धीरे सफलता की सीड़ियें चड़ते चले गए वो ब्रिटेन के संसद सदस्य और वहां के वित सचिव भी रह चुके थे इंडिया आने के बाद 1860 तक वो उस समय के वॉइस रोय की वित परिशद के सदसे रहे बारहाल 1860 में भारत का पहला आम बजट पेश किया गया और ये बजट पेश हुआ था साथ अपरेल 1860 को शाम पाच बजे इसे आविभाजित भारत का पहला आम बजट और जीमस विलसन को भारतिय बजट व्यवस्था का पिता महा माना गया 1860 का पहला बजट ब्रिटिश मॉडल पर बेजड था और इसमें ज्यादतर प्रावधान और समिक्षाएं सैनिको और सैन्यबल को लेकर थे इसमें वितमंत्री के जॉब प्रोफाइल की भी रूप रेखात तै हुई थी बता दें कि जेम्स विल्सन ही वो व्यक्ति थे जो भारत में पहली बार इंकम टेक्स कानून भी लेकर आये थे जिसका छुट-पुट विरोध भी हुआ था हालकि या आज डेर सो सालों के बाद भी चल रहे स्टेंडर्ड चार्टिड बैंक और दी एकॉनमिस्ट नीजस्पेपर के संस्ताफ अगज जेम्स विल्सन इस बजट को पेश करने के बाद ज्यादा दिनों तक जिन्दार नहीं रहे 11 अगस्त 1860 को भारत में ही उनकी मौत हो गए उनकी कबर आज भी कॉलकाता के प्रसिद चौरंगी लेन के पास है पाकिस्तान के ब्रधानमंत्री ने भारत का पहला बजट क्यों पेश किया चलिए बात करते हूं उस चीज के बारे में जिसको लेकर आप अब तक सबसे ज़ादा परेशान थे हर साल देश के वितमंत्री आने वाले साल के लिए केंद्रिय बजट पेश करते हैं ठीक वैसे ही जैसे इस बार निर्मला सीतारमन ने पेश किया दोस्तों बजट को लेकर कई अंसुने और दिल्चस्प तरते हैं जिन में से एक ये भी है कि भारत का पहला बजट एक ऐसे शक्स ने पेश किया था जो हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान से थे जी हाँ भारत का पहला बजट लियाकत अली खान ने पेश किया था जो बाद में पाकिस्तान के पहले प्रदानमंत्री भी बने ये बजट उस वक्त पेश किया गया था जब भारत आजाद होने वाला था और भारत पाकिस्तान का बटवारा नहीं हुआ था उस वक्त आजादी से पहले एक अंतरिम सरकार बनाई गई थी जिसमें वित विबाग का कार्यभार मुस्लिम लीग के लियाकत अली के पास था वो जिन्ना के बाद All India मुस्लिम लीग के सबसे बड़े नेता थे जब अंतरिम सरकार का गठन हुआ तो मुस्लिम लीग ने उधे अपने नुमाइंदे के रूप में भीजा उन्हें पंडित नहरू ने वित मंतरालिय सौपा था इस दोरान साल 1964 में उन्होंने भारत का अंतरिम बजट पेश किया था इसके बाद 1947 में भारत पाकिस्तान का विभाजन हो गया और दोनों देशे सोतंतर हो गए और फिर लियाकत अली को पाकिस्तान का पहला प्रधान मंतरी बनाया गया अब जब भारत का पहला बजट पाकिस्तान के बियम ने पेश किया था तो फिर आपके दिमाग में एक सवाल ये भी आया होगा कि यार आजाद भारत का पहला बजट किस ने पेश किया था बताते हैं नागरिकों के लिए कल्यार योजनाव पर खर्च यानि कि वो ही पुराना सवाल कि आम नागरिकों के लिए सरकार क्या लाई इसके लावा आयात पर खर्च डिफेंस पर खर्च और वेतन और कर्ज पर दिये जाने वाले ब्याज शामिल होता है वही सरकार को होने वाली कमाई क के हिस्से में टैक्स सर्वजी कंपनियों की कमाई और बॉंड जारी करने से होने वाली कमाई शामिल की जाती है दोस्तों उम्मीद करते हैं आज बजट से जुड़े आपके कई सवालों के जवाब आपको मिल गये होंगे बजट को लेकर अगर आपके पास और भी कई सवाल है आपके रए एका देएघर की सवाली कमाई आपके से अढ़ेक है तृ कि कैस आपके जारी है तेल माई जा आपके सवाला है虑े दू लेका सवाडरी करना सांहे भी हाले का आपके सवाले को से ही निवाफओेशा से ह।ट मैंने विया willingness के दा बहा कर से जापकेछा है मिऑे